बिहार के कई जिले बाढ़ से डूब चुके हैं और बाढ़ एक प्राकृतिक आपदा है, तो हमारे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कर भी क्या सकते हैं? उन्होंने तो हवाई सर्वेक्षण किया ही है। वे लगातार हेलीकॉप्टर में बैठकर बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का दौरा कर रहे हैं, वहां के लोगों को हर संभव मदद देने का वादा कर रहे हैं। लेकिन नीतीश जी हर साल यही करते हैं और ऊपर से जो तमाम बयानबाजी होती है कि अब बाढ़ जैसी समस्या को सरकार कंट्रोल कर लेगी, उसका क्या होता है भगवान जाने। सरकार बाढ़ को सिर्फ इतना ही कंट्रोल करती है कि जो बांध इस साल टूटा है उसे अगले साल तक नहीं बनाया जाएगा और अगले साल फिर बाढ़ आएगा तो हमारे नेता बोल देंगे कि यह तो एक प्राकृतिक आपदा है जो नेपाल से आने वाली पानी के कारण आता है। बाकी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सभी जिलाधिकारियों को यह निर्देश दे दिया है कि आप अपने अपने क्षेत्रों में इस बात का आकलन करें कि कितना नुकसान हुआ है और किसानों का जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई सरकार करेगी, इस बात का भी ऐलान हो चुका है। अब इससे ज्यादा हमारी सरकार या हमारे मुख्यमंत्री या हमारे नेता कर भी क्या सकते हैं। अब नमस्कार, हमारा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन का विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। हमारी सरकार बाढ़ को प्राकृतिक आपदा बोलती है तो यह अच्छा नहीं लगता। इसका कारण भी बड़ा साफ है कि सरकार बाढ़ के नाम पर सिर्फ रुपया लुटाती है, लेकिन उसका सही इस्तेमाल सही समय पर कर नहीं पाती है। सही इस्तेमाल से मेरा मतलब है कि करोड़ों रुपया बांध के मरम्मत के नाम पर खर्च हो जाता है, लेकिन पिछले साल का टूटा हुआ बांध इस साल बाढ़ के आने तक बनाया नहीं जा सकता है। बांध वैसा ही रहता है और फिर जब नदियों का जलस्तर बढ़ता है तो गांव का डूबना तय हो जाता है। हमने आपको कुछ दिन पहले मुजफ्फरपुर का खबर बताया था, जहां पिछले साल का टूटा हुआ बांध इस साल तक नहीं बनाया गया है और अब वहां बाढ़ आने के बाद सरकार तो कहेगी कि यह एक प्राकृतिक आपदा है, लेकिन इसमें सरकार का कितना दोष है उसके बारे में शायद ही सरकार के कोई मंत्री साहब बताएंगे। सरकार को इस चीज पर ध्यान देना चाहिए कि आखिर इतना पैसा खर्च होता है, लेकिन उसके बावजूद बांध का मरम्मत तय समय पर, सही समय पर पूरा क्यों नहीं किया जाता है। मोतिहारी के रहने वाले लगभग छह लाख आबादी बाढ़ से बुरी तरह प्रभावित है। मोतिहारी में शहरी क्षेत्र भी बाढ़ की चपेट में आ चुका है। मोतिहारी के अलावा दरभंगा में भी बाढ़ से हालत खराब है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पश्चिम चंपारण की बर्बादी को हवाई सर्वेक्षण के माध्यम से अपनी आंखों से देख चुके हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ आपदा विभाग के सचिव संजय अग्रवाल लगातार हवाई सर्वेक्षण कर रहे हैं। उन्होंने बताया है कि बाढ़ प्रभावित वाले क्षेत्रों में एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीम तैनात की गई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि लोगों को राहत पहुंचाने के लिए हमें काम करना है और सरकार उन्हें हर प्रकार की मदद पहुंचाना चाहती है। जब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हवाई सर्वेक्षण कर रहे थे तब कृषि विभाग के साथ साथ आपदा प्रबंधन विभाग के अधिकारी भी उनके साथ मौजूद थे। हमारी सरकार मदद तो करती है, लेकिन पहले बाढ़ भी खुद लाती है या उसमें उसका पूरा दोष होता है। अगर सरकार यह सुनिश्चित करे कि सही समय पर बांधों का मरम्मत हो और बाढ़ के नाम पर पैसों का बंटाधार ना हो, तो फिर काफी हद तक बिहार बाढ़ की चुनौती से निपट सकता है। लेकिन अगर ऐसा हो गया तो फिर बाढ़ प्रबंधन के नाम पर लाखों रुपया हमारे ठेकेदार, सरकारी अधिकारी और हमारे नेता अपनी जेब में कैसे डाल पाएंगे।
राज्य भर से ऐसे कई मामले सामने आए जहां जिस बोरे में बालू डालकर बांध बनाना है वहां बोरे में मिट्टी डाला जा रहा है। एक और बात है कि बिहार आखिर हर साल बाढ़ से क्यों जूझता है? इसका एकमात्र कारण है कि बिहार सरकार सही समय से और ठीक प्रकार से बाढ़ से निपटने का इंतजाम नहीं कर पाती। जब बाढ़ आ जाता है तब हमारे मुख्यमंत्री और हमारे नेता चूड़ा और मीठा बंटवाने का काम करते हैं। हमारे नेता मदद के नाम पर सामुदायिक किचन की शुरुआत करते हैं और लोगों को रहने के लिए तिरपाल मुहैया कराते हैं और उन्हें लगता है कि उन्होंने वह सब काम कर दिया है। उन्हें लगता है कि अगले साल चुनाव में वोट लेने के लिए इतना सब कुछ पर्याप्त है। करोड़ों की लागत से बनी हुई सड़क कुछ सालों में बाढ़ के कारण धंस जाती है और उसका जवाब देने वाला कोई नहीं होता। कोई यह नहीं बताता कि जब उस क्षेत्र के बारे में सरकार को पहले से पता था कि वहां बाढ़ आती है तो फिर उस हिसाब से सड़क क्यों नहीं बनाया जाता है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अधिकारियों को निर्देश देते वक्त बोल रहे हैं कि पहले कभी जून में इतना बारिश नहीं हुआ है, इस बार जून महीने में अधिक बारिश हो गया जिसके कारण बाढ़ जैसी स्थिति बन गई है। लेकिन हर बार तो जैसे बिहार में बाढ़ आता ही नहीं है, हर साल बाढ़ आता है, कभी हथिया बरसता है तो कभी जून महीने में ही अधिक बारिश हो जाती है और इन सब के नाम पर हमारी सरकार अपने कर्तव्यों का निर्वहन कर देती है, तिरपाल और चूड़ा मीठा बंटवाकर। वो बता देती है कि सरकार चूड़ा मीठा और तिरपाल बांटने से ज्यादा कुछ नहीं कर सकती। अब वीडियो को समाप्त करते हैं। वीडियो को आप शेयर कीजिए, अगर Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए, Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हैं पीयूष चौरसिया और मैं मोहित कुमार सिंह। धन्यवाद।